वेलकम डेटा इनिक्वालिटी इस वीडियो क्लास में आप सबों का स्वालत है डेटा इनिक्वालिटी पर बहुत सारे कुश्चिन्स हुए हैं और उसका कंसेप्ट भी प्लेयर हो गया होगा आज मैंने बैंक औब बड़ोधा पियो 2016 में जो डेटा इनिक्वालिटी पर कुश्चिन्स एट आया उसे लिया है अब तक जो दूसरे एक्जाम्स में आते रहे वो एक पैटर्न के बहुत सीधे सरल होते थे और सॉल्ब करने के लिए कुछ खास रहता नहीं था ये एक कुश्चिन्स एट वैसा है जिसमें मुझे बताने का बात करने का ठेश सारा अवसर मिलेगा और आप लोग भी इसे इंज्वाई करेंगे इस एपिसोड के बाद मुझे उमीद है कि कोई भी नया सेट जबाब बनाना चाहेंगे तो आप कमफर्टबल फील करेंगे तो आईए चलते हैं इन कोईशन को सुरू करने के पहले मैं ये ज़रूर बताना चाहूंगा कि जैसा कि पिछले एपिसोड में हो चुका है Quadrant Equation को कैसे solve करते हैं Quadrant Equation को एक बार याद दिलाता हूँ किसी भी Quadrant Equation को यदि इस shape में लिखा जा सके इस shape में लिखा जा सके तो जो x का value होता है वो alpha और beta होता है यह मैं उपर लिख देता हूँ यह हमेशा आगे के लिए रहेगा इसका इस्तेमाल करेंगे जरुबत आने पर ठीक है आएए पहले question की हो बहुत कुछ है बहुत कुछ सीखेंगे इसमें Solve the equations given below and give answer A. If x is greater than y B. If x is less than y C. If x is greater than or equal to y D. If x is less than or equal to y E. If x equals y Or relation cannot be established यह समझें यह हमारा instruction है इसके बाद five questions है Option का आख तो समझ रहे हैं हर question में two equations हैं First equation से एक value आएगा one valuable का Second से दूसरा आएगा और दोनों के जो results आएगे उनके उनसे उनका relation decide होगा कि वो कौन सा relation है और उसके मुताबिक आपका answer होगा तो आएब लोग फरस्ट देखते हैं question बहुत बढ़िया question है देखे पावर three है ना और x minus one is equal to zero आपको मन में आता होगा कि यह तो by one है ही ना तो इसको उदर ले आते हैं zero से कट गया खतम होगया zero into यह खतम होगया और this is equal to zero रहेगया ऐसा लगता होगा नहीं कर सकते क्योंकि x अगर one हुआ तो one minus one zero होता है और zero into zero का कोई अर्थ नहीं है इसका मतलब अभी हमें नहीं मालूम है कि यह क्या है this not must be zero इसी लिए जमेले में पढ़ना नहीं है यानि this into zero नहीं कर सकते फिल क्या करेंगी जरूर यहां पर factorize करने पर यह cancel होगा होगा की नहीं तो अगर x minus one इसका एक factor है यानि x minus one इसमें factorize करने पर अलग होता है तो x minus one is equal to zero किजिए तो x equals one होता है यानि x equals one satisfy करना चाहिए तो x का value one रख करके आदिखिए तो one cube one twelve देखिए तो twelve one 13 minus 13 zero yes x equals one इसको satisfy करता है इसलिए x minus one इसका एक factor होगा वैसे यह check करने क्याब सकता नहीं है मैं समझा रहा था मालूम है कि x minus one इसका एक factor होगा यहां भी y minus two factor होगा अब factorization बड़ा मेजिदार है देखिए मैं बताता हूँ यह क्या लिखा हुआ है x cube minus 13x plus 12 ठेक है उपर वाल इसे हम लिखना चाहते हैं factorize करना चाहते हैं तो हम इसे x minus one के factor की रूप में लिखना चाहते हैं तो x minus one लिख दीजी अब हमको यह result लाना है तो यहाँ पर हमें x square लिखना होगा ताकि x square into x का मतलब x cube हुआ क्योंकि equals लिख है उसके बाद minus x square आ गया न इसका सबसे अच्छा तरीका है कि x minus one लिख दीजी अब minus x square आ गया न यहाँ तो x square है दीजी तो हमें plus x square चही ताकि cancel हो जाए तो plus x लिख देने से plus x square आ गया न cancel और फिर क्या होचा minus x फिर यहाँ लिख दीजी x minus one हाँ तो minus x आ गया लेकिन यहाँ तो minus 13x है तो minus 12x और चहीए न और minus into minus plus 12 yes this can be written as this और इसका मतलब हुआ x minus one is a factor x square plus x minus 12 देखें मैं सम्धाने के लिए detail लिख रहा हूँ समझ में आने पर सीधा यहाँ रखिएगा और यह सब कुछ factorize होता चला जाएगा इसलिए पहले समझें हाँ तो अब आप समझ रहें कि इसका अर्थ यह है मीनिग यह है और इसको x minus one से डिवाइड करेंगे तो यह cancel होगा कि नहीं यह बता है तो first वाले में क्या आया first वाले में क्या आया x square plus x minus 12 is equal to zero आया पहले बाले देख लिए बढ़िया से क्योंकि इसे में मिटाऊंगा अब इसको factorize करके value निकालने का तरीका यहां से होता है क्या तरीका इधार आये x square का coefficient क्या है one plus one plus one लिया constant क्या है minus 12 minus 12 लिया और दोनों को multiply किया सम्याने के लिए मैं बोल गहा हूं समझ में आने के बाद ऐसे थोड़े लिखेंगे सब तो मन में हो जाए लेकिन समझे plus into minus minus इसका अपना meaning है one into 12 12 minus का मतलब यह है minus का मतलब यह है यह है यह है कि यहां जो one है ना one x है ना one one इसको लिखें है ना one इस अब अलग दने दीजे इस अब अलग दने यह one यह one less करके आना चाहिए और अगर plus होता तो 2 को add करके आना चाहिए इसको ऐसा प्रेक कीजिए तो हमें 12 को लिख सकते है ना 4 into 3 और 4 minus 3 लिख सकते हैं कि नहीं बताएए क्योंकि less करके आना चाहिए पास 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 minus common ले लेते हैं ताकि अंदर का sign उलट जाए ठेक और आगे देखने की जर्वत नहीं है comparing this is alpha this is beta यानि कि हमारे पास आया x का value minus 4 और 3 समय गया है ठेक है अब जो इन चीज़ों को मैं मिटाता हूं मिटाता हूं इसी तरस x का value उने निकाल लिया आईए y यह लंबा चोड़ा नहीं है यह मैं समझाने के लिए कर रहा हूं क्योंकि मैं ऐसे ही लिख दूँँगा तो समझ भी नहीं आएगा तो फैला क्या है इसलिए मैं पूरा करूँगा second वाले देखी अच्छा question है मुझे लगता है पिछले 5-6 महिनों से जो मैं काम कर रहा हूं उसमें पहली बार data inequality में इस तरह का question आ रहा है आई यह y-2 है न हम दो उपर वाले को factorize कर लेते हैं तो उपर वाले को पहले लिख देते हैं y-3 है न plus 5y-2y है न minus 24 है इसको लिखते है equals लिखते है सबसे अच्छा तरीका है y-2 पहले लिख दीजी रास्ता मिल जाएगा y-2 लिखेंगे तो न होगा y-3 y-3 होने के बाद क्या आया minus 2y-2 रोकी रोकी फिर लिख दीजी आपर तो minus 2y-2 आया और हमारे पास तो plus 5y-2 है तो हमें plus 7y-2 चाहिए plus 7y-2 चाहिए ताकि minus 2y-2 होने पर घट करके less होके plus 5y-2 हो plus 7y-2 यह तो हो गया लेकिन क्या हुआ minus 14y भी आया लेकिन हमें चाहिए minus 2y तो minus 14y आया तो plus 12y लिखना पड़ेगा ना लिखना पड़ेगा ना तभी ना plus 12y और minus 14y यह इसका result होगा minus 2y और अंतिम वाला कुछ करने की जरुबत नहीं है यह वही होगा जो आना है आप समझ चुके कि y-2 is a factor और y square plus 7y plus 12 यह है और इसे जब हम लोग divide करते हैं y-2 से तो यह cancel होता है और हमारे पास आता है y square plus 7y plus 12 यह is equal to 0 बतलब यहां तक रिख चुके is equal to 0 clear? अप मैं जैसे characterize किया था value निकाली के लिए अब मन में करूँगा आये plus into plus plus add कर किया आना चाहिए 1 into 12 12 12 को factorize कि क्या लाना है 1 1 7 लाना है 7 7 7 4 into 3 12 4 plus 3 7 yes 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 4 plus 3 लिख दिया बीच वाला और यहां plus है न हमें minus है तो minus लेने से sine लेट गया these are the value y का value क्या आया y का value क्या आया minus 4 और minus 3 समझ में आया बोलिए समझ गए अब सुनिए अब हमारा answer क्या होगा तो समझाने के लिए यह तो यह समझ में आता है minus 3 देखे समझ में आता है कि minus 3 line between 3 and minus 4 so data and adequate can't be relation relation can't be established e number answer लेकिन मैं इसे समझाना चाहता हूँ इदर है this is minus 4 this is minus 3 this is 3 x का value क्या है minus 4 और 3 x का value minus 4 और 3 और y का value क्या है this लेकिन ये value ऐसा है y का जिसके लिए x का ये value less है और ये value बोर है x may be less और may be greater ऐसा कोई relation नहीं है relation हमारे पास से यह है x greater than y है greater than equal to y है x less than y है x less than equal to y है और उसके बाद 5 है कि x equal to y है तो ठेग otherwise इन 5 में से कोई नहीं है then no any relation out of these 5 can be established सब्जे? तो इसका answer क्या हुआ? e relation can't be established e में तो दो चीज़े है x equal to y वहां तो काम आपका हो गया लेकिन समझने के लिए काम जरूरी है कि relation can't be established यह answer भाद है ठेक यह समझ गया है यह हमारा first question था second question थोड़ा लबब चौड़ा लिखाया क्या लिखाया है उस पर क्या यहीं करते है न देखे तो हमारे पास दिना time नहीं है सबको break करें वहां लिखें एक एक करके करते है minus 6 यह plus 1 6 6 x square है और यहाँ minus 4 x square है तो less होगा तो 2 x square होगा की नहीं बताएं फिर यहाँ पर minus 15 x है और यहाँ पर minus minus 26 x है तो minus 26 x और minus 15 x minus 41 x होगा की नहीं और यह plus 12 है और यह भी plus 8 है minus into minus plus 8 और plus 12 plus 20 है यह एक बार लिखेंगे ना और factorization उतना नहीं लिखना आम है short में लिखना आप आला question मैंने explain किया दर detail आप तो बोलना यह है plus into plus plus 2 into 20 40 हमें 41 लाना है 40 into 1 41 को लिख सकते है 40 plus 1 यहाँ minus वो तो है कोई problem नहीं है लेकिन 2 x square नहीं होना चाहिए x square तो सब को 2 से divide कर देते है सब से क्या फ़र्ट पड़ता है हम लोगो तो सिर्फ यह चाहिए ना यानि 20 और half this is the value of x clear y 2y square और इदर minus 4y square तो solve किये तो क्या आया minus 2y square इसके बाद देखिए minus 7y और minus 12y तो यह क्या हुआ minus 7y minus 12 minus 19y और फिर देखिए y कैंसल minus 3 और यह minus 32 यानि minus 35 is equal to 0 अब सब minus यहां है तो हम लोग minus से multiply कर देते है सभी positive हो जाएगा सीधा हो जाएगा सुभिदा हो ठीक है सुभिदा के क्या है अब देखिए plus into plus plus 2 into 35 तो 2 into 35 को लिखते हैं 5 into 7 plus into plus plus 2 number बनाना और राड़ करके 19 चाहिए क्या करें 10 and 7 तो नहीं होता 14 and 5 होता ना तो 19 को लिखते हैं 19 को लिखते हैं 14 plus 5 हो यह लेकिन यहां तो plus है ना तो minus कमाल लेदे minus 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 और 2y square है ना अमको 2 से divide दरना पड़ेगा 2, 2, 2 यह क्या होगा minus 7 और minus 2.5 बोलिया अब कुछ line wind draw करने की जर्द नहीं है x का value positive है y का value negative है x is greater than y for all values x is greater than y for all values x is greater than y for all values x is greater than y का मतलब क्या हुआ a is the answer ठीक, समझ में आया इसके बाद आते हैं हम जो third third तो simple linear equation है साब तो करते हैं लेकिन इसका जो स्वरूप दिया है nature वो थोड़ा अलगत रखा है x का value वहां रख दिजिए y निकल जाए y का value यहां रख दिजिए x निकल जाए तो सीधा सीधा सरन सरन है that is best यहां पर वही best है यह से दिखी x का value क्या है पहले वाले से निकलते है x जी पर्डू क्या है 3 into y है ना y y plus 24 यह है ना y का value यहां से रख देते है 2x plus 11 यहां तो यह best है यह 6x है उदर दाके हुआ minus 5x आई यह हुआ 33 and 24 तो यह हुआ 57 x equal to minus 57 by 5 वो आखी नहीं बताईए और उसी तरह से y क्या है y equal to क्या है 2x plus 11 हम दो क्या करते है x x के जगह पर क्या लिख देते है x का value यह क्या लिख देते है 3y plus 24 देखिए 6y यह इधर आगे हुआ minus 5y और यह हुआ 48 and 11 48 and 11 59 यानि y का value क्या हुआ minus 59 by 5 अब दोनों का comparison करेंगे तो देखिए base तो 5 5 equal है छोड़ दीजी 57 और 59 में कौन बड़ा है यह वाला 59 बड़ा है और minus जब लगा दी तो छोटा हो गया y less than x is greater than y बोलेंगे x is greater than y x is greater than y ए इस आइज़ आइंस है बोली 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 सीक है यहां पर linear equation को तरह तरह से solve करने के बावजूद यहां यही तरीका best है इदर आएगे देखिए क्या दिखा हुआ 6x square plus 31x plus 35 is equal to 0 और दूसरा वालक है 2y square plus 3y plus 1 equal to 0 देखिए plus into plus plus add करके लाना है 6 का मतलब 2 into 3 35 का मतलब 5 into 7 इसका grouping कीजिए 10 and 21 31 31 को लिखिए 21 plus 10 हो गया x यहां plus है तो minus कमल ले लिजी और 6 यहां है नहीं होता तो यह होजाता तो 6 से divide करना पड़ेगा क्योंकि x के साथ कुछ नहीं है 6 से divide करना होगा 6 से divide कीजिए तो 6 से divide कीजिए तो 6 से divide करेंगे तो क्या होगा देखिए 3 से 2 बार में 3 से 7 minus 7 by 2 बोले गए minus और दूसरा क्या होगा minus 5 by 3 पोलेगे ईसका मेलू उसी तरह से इसका देखिए 2 into 1 2 plus into plus plus आट अट गर इलाना है तो 3 को लिणी सकते है 2 plus 1 यहां plus है तो minus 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 wide हैगा और 2 से डिवाइट कीजिए 2 से डिवाइट कीजिए से डिवाइट कीजिए, माइनस 1 और माइनस 1 अब दोनों को जैना देखी तो क्या है? तो हम लोग देखते हैं, यह दोनों value इधर होगा, माइनस 7 बाइ 2 और माइनस 5 बाइ 3 इधर होगा, माइनस 1 इधर होगा, माइनस 1 इधर होगा, obviously, obviously, x का जो value हो, छोटा है, x is less than y, x is less than y, इसका answer हुआ x is less than y, इसका मतलब क्या हुआ? B answer, पूले, last question देखिए, देखने में लंबा जोड़ा लग रहा है, कुछ नहीं है, आईए देखिए, यह 2 x square है, माइनस, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, प्लस रूट अगर 13 y, x है, और प्लस, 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 एक्स होगा है, x, x है, रूट अगर 13 x है, प्लस 2 रूट 13 है, इस इक्पल टू 0 है, और सेकेंड वाला जी, 10 y square है, माइनस 18, 15 plus 5 root 13 y है, plus 9 root 13 है, मैं कुछ ज्यादा नहीं लिखूंगा, जितना जरूरी होतना लिखता हूं, क्योंकि अब तक आप समझ चुके हैं, प्लस इंटू प्लस प्लस, एड़ करके लाना है, 2 x 2 root 3, नहीं समझे, 2 x 2 root 13, तो 4 root 13, इसको break करना लाना है, 4 plus root 13, इंट तो clear है, 4 plus root 13 तो है ही, कुछ करने की जरूरत यह नहीं है, यह तो है, 4 and root 13, यह तो है ही, और प्लस करके लिखाए हुआ है, बस 2 से डिवाइड कर दीजिए, finished, finished, x का value हुआ, 2 and, और, half root 13, ठेक, समझ गया है, y में आएगे, y में आता है, y का देखिए, यहाँ पे उसी तरह से की, plus into plus, plus add करके लाना है, 10 का मतलब क्या होता है, सिदा लिखेना, 10 मतलब होना, 10 into 9 root 13, 90 root 13 होगा ना, और 90 को बोलते हैं, 18, plus 5 root 30, ऐसा बुत सकते हैं गी नहीं बोली, 18 plus 5 root 30, क्योंकि 18 into 5 root 30, जब ऐसे करेंगे, पोई होगा ना, 90 into root 30, 90 root 30 को हमने लिख दिया, 18 plus 5 root 30, लिख सकते हैं, लिखा हुआ है, बस tensor divide कीजिए, फिरेस्ट, तो y का value क्या आया, 1.8, और इसका कितना आया, इसका, और half root 30, उपरवाल अगौर कीजिए, उपरवाल में क्या लिखा हुआ था, था ना, ऐसे करके, इस तरह से था, तो हम लोग उने 2 से divide किया था, तो ये 2 आया था, और half root 13 आया, हम लोग क्या देख रहे हैं उपर, अगर number line खीचे दोनों के लिए, तो हम लोग क्या देखता है, एक है 2, और दूसरा है 1.8, 1.8, फिर ये half root 13, ऐसे है, तो हम लोग क्या देख रहे हैं, कि x का जो value है, वो या तो ऐसे है या ऐसे है, और y का जो value है, या तो ऐसे है या ऐसे है, तो relation can't be established, देखिए, relation can't be established, योग कि जो 2 है, वो इससे बड़ा भी है, इससे छोटा भी है, relation can't be established, तो इसका answer क्या होगा, E, relation can't be established, ठीक है, अब आप ये बताइए, कि पूरे question में आपको मज़ा आया है नहीं, data inequality एक ऐसा section है, जो score कराएगा, time save करेगा, और 100% accuracy भी इसमें रहेगी, इसलिए ये आपको link दे लाने वाला chapter है, तो इसमें आप खास ध्यान दे, okay, all the best.